नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
jac board दसवीं बारहवीं की परीक्षा रद्द। jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक की ओर से आयोजित होने वाली दसवीं और बारहवीं की परीक्षा को गुरुवार को रद्द कर दिया गया है। jharkhand के मुख्यमंत्री hemant Soren ने कोविड नाइन्टीन से उत्पन्न परिस्थितियों को देखते हुए जैक की ओर से इस सत्र में आयोजित होने वाले दसवीं एवं बारहवीं की परीक्षा को रद्द करने का निर्णय लिया है। उल्लेखनीय है कि सीबीएसई और आईसीएसई बोर्ड की परीक्षाओं के रद्द होने के बाद jharkhand में भी दसवीं और बारहवीं की परीक्षा रद्द करने की मांग उठ रही थी। इसे लेकर आए दिन विभिन्न राजनीतिक दलों के नेता भी परीक्षा के रद्द होने की मांग कर रहे थे। कोरोना के कारण जान गंवाने वाले शिक्षकों की सूची मांगी गई। कोरोना संक्रमण के कारण जिले के जिन शिक्षकों की मौत हो चुकी है, उनके परिवार को पेंशन सहित अन्य आर्थिक लाभ देने के लिए जिला शिक्षक पदाधिकारी ने संबंधित पदाधिकारियों से मृत शिक्षकों की जानकारी उपलब्ध कराने को कहा है। इसके लिए उन्होंने क्षेत्रीय शिक्षा पदाधिकारी, बीईओ और डीडीओ को पत्र लिखकर जल्द से जल्द शिक्षकों की जानकारी उपलब्ध कराने के लिए कहा गया है। कहा गया है कि दिवंगत शिक्षकों का मृत्यु प्रमाण पत्र, उत्तराधिकारी प्रमाण पत्र के साथ अन्य दस्तावेज 24 घंटे के भीतर उपलब्ध कराए। राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार के लिए 20 तक करें आवेदन। राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2021 के लिए आवेदन करने की तारीख की घोषणा कर दी गई है। बता दें, योग्य और मांगों को पूरा करने वाले शिक्षक 20 जून तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। शिक्षक शिक्षा मंत्रालय के national award store teacher dot education dot G O V dot in पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद के निदेशक डॉक्टर शैलेश कुमार चौरसिया ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को निर्देश दे दिया है। jharkhand में उनचालीस हजार शिक्षक भर्ती के लिए नियमावली को अंतिम रूप देने में जुटे अधिकारी। jharkhand में प्राथमिक से लेकर प्लस टू स्कूल तक के उनचालीस हजार चार सौ आठ शिक्षकों के पद खाली हैं। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने इन पदों पर नियुक्ति की तैयारी शुरू कर दी है। इसके लिए जिलों से विषयवार शिक्षकों के खाली पद मंगाए जा रहे हैं। वहीं शिक्षक नियुक्ति नियमावली के संशोधन की प्रक्रिया भी अंतिम चरण में है। नियमावली को कैबिनेट की मंजूरी मिलने के बाद इसे लागू किया जाएगा। बता दें, वर्ष 2018 में स्कूलों के विलय और शिक्षकों का रेशनलाइजेशन किए जाने के बाद करीब पैंतालीस सौ शिक्षकों के पद खत्म हो गए हैं। इस कारण इन पदों पर नई नियुक्ति नहीं होगी। हेमंत सरकार ने 2021 को नियुक्ति का वर्ष घोषित किया है। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो जल्द jharkhand लौटेंगे। चेन्नई के एमजीएम अस्पताल में भर्ती राज्य के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो जल्द ही jharkhand लौटेंगे। बता दें, jharkhand सरकार की ओर से उन्हें लाने की तैयारी की जा रही है। बताया जाता है कि स्वास्थ्य मंत्री पूरी तरह ठीक हो गए हैं। एमजीएम के डॉक्टरों ने उन्हें jharkhand वापस जाने की अनुमति दे दी है। जानकारी के अनुसार रिम्स के चिकित्सीय विशेषज्ञों की टीम उन्हें चेन्नई से jharkhand वापस लाने के लिए चार्टर्ड विमान से चेन्नई जा सकता है।
हेमंत सरकार में बेटियां असुरक्षित, आदित्य साहू। झारखंड के पलामू में पांकी में नाबालिग हत्याकांड मामले में भाजपा के प्रदेश महामंत्री आदित्य साहू ने गुरुवार को कहा कि हेमंत सरकार में राज्य की बेटियां सबसे ज्यादा असुरक्षित है। आए दिन बहन बेटियों के साथ दुष्कर्म व हत्या जैसी घटना आम हो गई है। सत्तारूढ़ दल मौन है और अपराधी पूरे राज्य में तांडव मचा रहे हैं। उन्होंने पलामू के पांकी में हुए नाबालिग बच्ची हत्याकांड मामले को लेकर कहा कि मामले में निष्पक्ष जांच जरूरी है। भाजपा ने किया एमएसपी में वृद्धि का स्वागत। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने केंद्र सरकार की ओर से धान सहित अन्य खरीफ फसलों के समर्थन मूल्य एमएसपी में वृद्धि का स्वागत किया है। प्रकाश ने पार्टी व झारखंड के किसानों की ओर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी व कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर का आभार प्रकट किया है। उन्होंने गुरुवार को कहा कि कांग्रेस एमएसपी के संबंध में किसानों को लगातार दिग्भ्रमित करती रही है। केंद्र सरकार ने सारी आशंकाओं पर विराम लगा दिया है। मोदी सरकार 2022 तक किसानों की आय दोगुनी करने की दिशा में लगातार कार्य कर रही है। पलामू उपायुक्त शशि रंजन ने जूम ऐप तथा यूट्यूब चैनल के माध्यम से शुक्रवार को ऑनलाइन संवाद स्थापित किया। ऑनलाइन संवाद के क्रम में उपायुक्त ने बताया कि वर्तमान में बच्चे, बूढ़े सभी कोविड 19 के बारे में जानते हैं। उपायुक्त ने बताया कि पिछले वर्ष की तुलना इस वर्ष कोरोना की वेव अत्यंत घातक है। जहां पिछले वर्ष 2020 में पूरे पलामू में सिर्फ 20 लोगों की मृत्यु हुई थी, वहीं इस वर्ष सिर्फ दो महीने में 110 लोगों की मृत्यु पलामू जिले में हो चुकी है। कोरोना का यह वेरिएंट काफ़ी घातक है। लोगों को अपने तथा अपने परिजनों के स्वास्थ्य के प्रति जागरूक रहने की जरूरत है। अगर आप में लक्षण दिखाई देता है तो आप तुरंत कोरोना का जांच कराएं। केंद्र से अतिरिक्त सहयोग की थी उम्मीद, जीएसटी का हिस्सा भी मिल रहा कम, हेमंत सोरेन। कोरोना संक्रमण के दौर में केंद्र सरकार से अतिरिक्त सहयोग की उम्मीद थी, लेकिन जीएसटी के मद में सरकार को अपने हिस्से से कम राशि मिल रही है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बुधवार को एक निजी टीवी चैनल से बातचीत में कहा कि कोरोना की तीसरी लहर को लेकर सरकार ने उपलब्ध संसाधनों के आधार पर तैयारी की है। यह स्पष्ट नहीं है कि तीसरे लहर में कोरोना संक्रमण का स्वरूप क्या होगा। सरकार ने अचानक आने पर भी उससे निपटने के लिए तैयारी की है। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों में शिक्षा का स्तर बहुत बेहतर नहीं है। इससे कोरोना टीकाकरण को लेकर तरह तरह की भ्रांतियां फैलाई जा रही है। झारखंड में दो सौ तिरानवे नए केस मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या पाँच हज़ार इक्यासी है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या पैंतालीस सौ चौदह है। भारत में इक्यानवे हज़ार दो सौ ग्यारह नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या ग्यारह लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस है।
देश के किसी भी हिस्से से झारखंड आने पर रजिस्ट्रेशन अनिवार्य। हवाई, रेल या सड़क मार्ग से अगर आप झारखंड आ रहे हैं तो रजिस्ट्रेशन करना जरूरी है। बता दें Jharkhand travel dot N I C dot in पर आप रजिस्ट्रेशन करा सकेंगे। यह रजिस्ट्रेशन यात्रा के लिए प्रस्थान करने से पूर्व करना होगा। झारखंड में प्रवेश करने के बाद अगर आप निबंधन कराते हैं तो यह मान्य नहीं होगा। बता दें बाहर से आने वाले लोगों को पहले की तरह सात दिनों तक होम क्वारंटीन में रहना होगा। केंद्र सरकार, दूसरे राज्य सरकार, खनन, निर्माण, औद्योगिक, कृषि, स्वास्थ्य देखभाल से जुड़े लोगों के अलावा बहत्तर घंटे के अंदर राज्य से लौट जाने वाले लोगों को होम क्वारंटीन के नियम से पहले की तरह छूट दी गई है। बता दें बुधवार को परिवहन विभाग ने नया आदेश जारी किया है। झारखंड के 40 लाख बच्चों के बीच बांटे जाएंगे ओआरएस पैकेट। कोरोना की तीसरी लहर से पहले मानसून को देखते हुए बच्चों को डायरिया से बचाने की पहल स्वास्थ्य विभाग ने शुरू कर दी है। बता दें एपीएचसी व पीएचसी से लेकर सीएचसी व तमाम अस्पतालों को डायरिया को लेकर अलर्ट किया गया है। इसके तहत राज्य में बच्चों के लिए 40 लाख ओआरएस के पैकेट बांटे जाएंगे। स्वास्थ्य विभाग के आईईसी नोडल पदाधिकारी सिद्धार्थ त्रिपाठी ने बताया कि विभिन्न विभाग द्वारा सभी संबंधित पदाधिकारियों को निर्देश दिया गया है। उन्होंने बताया कि मानसून से पहले पंद्रह दिनों तक चलने वाले इस अभियान में सभी पाँच वर्ष तक के बच्चों को ओआरएस के पर्याप्त पैकेट और जिंक की सुविधा प्रदान करने के लिए निर्देश दिए हैं। पड़ोसी राज्यों में मिले ब्लैक फंगस के मरीज भी आ रहे रिम्स। राज्य के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स में ब्लैक फंगस के इकतीस मरीज भर्ती हैं। बता दें रिम्स में ओल्ड ट्रामा सेंटर और डेंगू वार्ड में ब्लैक फंगस के मरीजों को रखा गया है। रिम्स में मरीजों को बेहतर इलाज दी जा रही है। इस कारण राज्य के अन्य मेडिकल कॉलेजों के अलावा पड़ोसी राज्य के सीमावर्ती इलाकों के मेडिकल कॉलेज से भी मरीजों को रिम्स रेफर किया जा रहा है। रिम्स में गया मेडिकल कॉलेज बिहार और वुडलैंड हॉस्पिटल बर्धमान वेस्ट बंगाल के भी मरीज रिम्स रेफर किए गए हैं। तमिलनाडु से झारखंड लौटी आठ प्रवासी लड़कियां। धनबाद एलेपी स्पेशल ट्रेन से गुरुवार को अहले सुबह तमिलनाडु से आठ लड़कियों को रांची लाया गया। बता दें ये लड़कियां पिछले दिसंबर माह से कोयम्बटूर अविनाशी स्थित कपड़ा मिल में काम कर रही थी। उन्हें श्रम विभाग और फिया फाउंडेशन के सहयोग से रांची लाया गया। बता दें इन लड़कियों को कौशल विकास के नाम पर बिना ट्रेनिंग के पंद्रह हजार मासिक वेतन देने की बात कहकर ले गया था, परंतु सुबह आठ बजे से शाम छः बजे तक काम करने के एवज में उन्हें मात्र पाँच हजार से छः हजार रुपये दिए जा रहे थे। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के निर्देश पर झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी शुक्रवार को पूरे झारखंड प्रदेश में महंगाई के खिलाफ सांकेतिक विरोध प्रदर्शन करने की तैयारी पूरी कर चुकी है। बता दें स्वयं प्रदेश अध्यक्ष भी अपने कुछ सहयोगियों और पार्टी नेताओं के साथ राजधानी रांची के किसी पेट्रोल पंप पर प्रदर्शन करेंगे।
यह सांकेतिक होगा और भीड़ नहीं लगाई जाएगी। कांग्रेस की ओर से जारी विज्ञप्ति में बताया गया है कि पेट्रोल, डीजल और रसोई गैस की कीमतों में बेतहाशा बढ़ोतरी के खिलाफ पार्टी द्वारा आयोजित राज्यव्यापी आंदोलन को व्यापक जन आंदोलन का स्वरूप देने का निर्णय लिया गया है। धन्यवाद।